गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स, आज हम फंक्शन एवं रिलेशन में कुछ और क्वेश्चन करेंगे प्रैक्टिस के तौर पर, तो बच्चे इसकी और प्रैक्टिस करें। तो ये क्वेश्चन देखो सबसे पहले कि हमको एक फंक्शन दिया एफ एक्स, एफ एक्स कितना दिया हुआ है, टेन एक्स प्लस सेवन। हमको एक फलन जी ज्ञात करना है इस तरह से कि जी ओ एफ जो आइडेंटिटी फलन हो जाए, G O F equal to identity. तो आपको बच्चों को पता है आइडेंटिटी फंक्शन क्या होता है। आइडेंटिटी फंक्शन का मतलब यह होता है कि हम अगर x पर लग, आप आरोपित करते हैं तो हमको वापस x मिल जाए। तो यहाँ पर हम देखते हैं कि एफ एक्स कितना दिया हुआ है, टेन एक्स प्लस सेवन। तो g को हम यदि हम ऐसा ले लें कि x minus seven upon ten मान लेते हैं, तो जरा आप चेक करोगे जी ओ एफ एक्स कितना हो जाएगा, G F X. G F X कितना दिया हुआ है, टेन एक्स प्लस सेवन। अब हमने जी को आरोपित किया तो जी एक्स इक्वल टू हमने माना है कि x minus seven upon ten, ये कितना हो जाएगा, x के स्थान पर टेन एक्स प्लस सेवन रख दीजिए, ten x plus seven minus seven upon ten, तो सेवन और सेवन कैंसिल हो गया, ये हो जाएगा x। इसका मतलब क्या हो गया, G O F X equal to identity. तो बच्चे हम देख रहे होंगे कि हमने कंपोजिट फंक्शन का मान निकाला, वो आई के बराबर आ रहा है, इसीलिए जी हमने जो यूज किया है जी एक्स बराबर x minus seven upon ten, ये इसका आंसर हो गया। ठीक है, अब हम अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है, यहाँ पर f x equal to N plus one दिया है और डब्ल्यू क्या है यहाँ पर, पूर्णांकों का समुच्चय है। डब्ल्यू जो है पूर्णांकों का समुच्चय है, तो हमको एफ का व्युत्क्रमणीय ज्ञात करना है। तो आपको बताया था हमने कि यदि एक समुच्चय दिया है दो, ये डोमेन है और ये रेंज है, इसका एक अवयव एन लेकर चले और इस पर हमने फंक्शन एफ आरोपित किया, तो क्या मिला हमको, एन प्लस वन। और जब हम इसको पर इनवर्स आरोपित करते हैं एफ इनवर्स, इसको यदि हम मान लेते हैं वाई, तो एफ इनवर्स वाई इक्वल कितना आना चाहिए? एन। तो इसका हमको फ़ंक्शन मान मान लिया इसको कि ये एन आना चाहिए, मान लो। तो इसको सॉल्व करिए जरा। यहाँ पर एफ़ एन कितना दिया हुआ है? एन प्लस वन इसको हमने वाई मान लिया। एन इक्वल कितना हो जाएगा? Y minus one y minus one तो यहाँ पर f inverse n f inverse y equal n की वैल्यू कितनी आ गई? Y minus one ये इसका इनवर्स फ़ंक्शन का हमको ज्ञात करना था व्युत्कोणी फलन तो ये इसका आंसर हो गया। अब हम यहाँ पर क्वेश्चन दिया हुआ है, यहाँ एफ़ एक्स बराबर एक्स क्यू तो हमको इसको एक एक वन टू वन फ़ंक्शन दिखाना है। तो one to one f one to one कब होगा? कब होता है? जब होता है जब हम इसको ये कंडीशन को चेक करें। इस कंडीशन को यदि हम सिद्ध कर देते हैं तो फलन जो है वन वन हो जाएगा। तो हम यहाँ पर लेके चलते हैं। एफ़ एक्स वन बराबर f x two. This imply f x one कितना दिया हुआ है? एक्स की घात तीन। यहाँ एक्स वन की घात तीन हो जाएगा। यहाँ कितना हो जाएगा? एक्स टू की घात तीन। एक्स वन क्यूब बराबर x one x two cube. तो एक्स वन इक्वल कितना हो गया? एक्स टू। तो यहाँ हमने दिखा दिया कि एफ़ एक्स वन बराबर एफ़ एक्स टू लेकर चलने पर एक्स वन बराबर एक्स टू। इसका मतलब क्या हो गया? एफ़ एक एक है। ठीक है, क्लियर है? हमने यहाँ जो बॉक्स में शर्त लिखी है, यदि ये शर्त संतुष्ट करता है कोई फलन तो वो फलन एक एक होता है। और हमने दिखा दिया है कि एफ़ एक्स वन बराबर एफ़ एक्स टू लेने पर एक्स वन बराबर एक्स टू आ रहा है, इसका मतलब फलन एक एक है। अब हम अगले क्वेश्चन पर आते हैं। यहाँ पर हमको दो फ़ंक्शन दिए हुए हैं, एफ़ एक्स बराबर एक्स, तो हमको दिखाना है कि एफ़ फ़ंक्शन एक एक है और जी एक एक नहीं है। तो यहाँ एफ़ एक्स इक्वल एक्स दिया हुआ है। तो एक एक के लिए हमने जो कंडीशन बताई थी, क्या बताया था हमने? F x one equal f x two को लेके चलते हैं। तो एफ़ एक्स वन किसके बराबर, f x equal to x है, एफ़ एक्स वन कितना हो जाएगा? एक्स वन, और एफ़ एक्स टू कितना हो जाएगा? एक्स टू। इसका मतलब क्या है? एफ़ एक एक है। अब हम दूसरा फ़ंक्शन दिया हुआ है g g x equal to mod x इसको हमको एक एक चेक करना है। तो यहाँ पर हम क्या करेंगे? G x one equal g x two लेके चलेंगे। तो जी एक्स वन कितना होता है? मॉड एक्स वन और जी एक्स टू कितना होगा? मॉड एक्स टू और हम देखते हैं कि एक्स वन बराबर एक्स टू ज़रूरी नहीं है, प्लस माइनस एक्स टू भी हो सकता है। इसका मतलब क्या हो गया कि x one not necessary equal to x two. इसका मतलब क्या हो गया यहाँ पर? जी एक एक नहीं है। क्लियर हो गया? क्योंकि यहाँ पर x1 और x2 बराबर नहीं है, इसलिए जी एक एक नहीं है। और यहाँ पर हर केस में x1 बराबर x2 है एफ़ फ़ंक्शन के लिए, इसलिए फ़ंक्शन एफ़ एक एक है। अब हमको यहाँ पर समुच्चय दिए हुए एस और टी, इसमें हमको एफ़ फ़ंक्शन डिफाइन किया गया है, हमको इनवर्स फ़ंक्शन ज्ञात करना है। तो यहाँ देखेंगे हम एस और दूसरा फ़ंक्शन दिया टी, तो एफ़ जो फ़ंक्शन डिफाइन किया गया है यहाँ पर ए बी सी, ए पर हमने फ़ंक्शन एफ़ आरोपित किया तो हमको क्या मिला? थ्री। यहाँ देखिए आप पेयर में, और बी पर हमने एफ़ आरोपित किया तो यहाँ पर टू मिला, और सी पर एफ़ आरोपित किया तो हमको वन मिला। तो हमको एफ़ इनवर्स फाइंड करना है। यहाँ देखो F A equal three, F B equal two, F C equal one. तो यहाँ पर एफ इनवर्स क्या हो जाएगा? F inverse F inverse three equal कितना हो जाएगा? A. F inverse two equal B, F inverse one equal C. तो एफ इनवर्स सेट में किस तरह के अवयव होंगे? Three A, two B, one C. ठीक है, इसी प्रकार से आप दूसरा क्वेश्चन भी करेंगे, जैसा हमने पहला किया वैसा ही आपको दूसरा करना है। Okay, thank you.